रुड़की के पिरान करेर में एक संसरी खेज मामला सामने आया है जहां पर एक महिला ने अपने प्रेमी पर अपने बेटे की हत्या का आरोप लगाया है जिसमें महिला ने पुलिस को बताया कि उसके बेटे ने बड़े बेटे ने छोटे बेटे की हत्या कर दी वहीं पुलिस पर पुलिस जाच कर रही है, हाला कि CCTV फुटेज के माद्यम से पुलिस लगातार जाच में जूटी हुई है, CCTV फुटेज भी सामने आया है जिसमें प्रेमी युवक सर पर किसी कंबल नुमा वस्तु को ले कर जा रहा है, हाला कि पुलिस तमाम पहलों की जाच की बात कह रही है वही महिला का रोफ है कि उसके प्रेमी ने उसके बेटे की हत्या की है और सब लेकर मौके से फरार हो गया है, हाला कि उससे पहले पुलिस को जो मन घड़त कहानी बताए थी उसमें भी एक बड़ा खुलासा हुआ है, हाला कि महिला ने उससे पहले पुलिस को बताया था कि उ सिर्फी दीहार्ट सोपण किसोर सिंग का कहना है कि तमाम पहलों पर जाच की जा hoering और महिला की थारीर हो नियुकि पर पूरा मामला क्या है लेकिन अभी तक पूलिस तमाम पहलों की जाज की बात कर रही है अभी हत्या की किसी तरीगी के बाद सामने निकल कर नहीं आई है पूला के दोरा तहरीर दी गई है तहरीर के आधार पर अभीयोग पंजिकत किया गया है और CCTV फूटेज तथा अन्य तरीकों से साक्षे संकलन की कारवाई की ज़िए रही है CCTV फूटेज से एक गठर जैसी चीज ले जाता हुआ एक यूवक दिखाई पड़ रहा है आगे उसमें और कडियां जोड़ी जा रही है कि क्या और पुष्टी के लिए अन्य तरीकों से चीजें कोशिचें की जा रही है देखे इस पर अभी कोई टिपणी करना समिचीन नहीं है क्योंकि जब तक किसी भी सूचना की कोई पुष्टी नहीं होती है तब तक कोई भी टिपणी ठीक नहीं मानी जाती है यह एक ऐसी चीज है जो पता नहीं किन परिस्तितियों के मद्देनेजर उनके द्वारा क्या कथित किया गया उस समय तमाम भावनात्मक उद्वेलन की इस्तिती होती है मेंटल ट्रामा से गुजर रही थी तो अब उस पर कोई टिपणी करना समिचीन नहीं है लेकिन जो उनके द्वारा आशंका व्यक्त की गई है उस आशंका के क्रम में टीमें लगाई गई है कि अगरिम कारवाई और समद में सभी संभावित पल्वों से जाच की जा रही है जो कुछ भी तथ्य प्रकास में आएंगे उसी के अधर पर आगे कारवाई की